Hello dear student, today I am going to explain question number 6, 7, 8, 9 and 10 of exercise 13.1. Okay, previous video में मैंने आपको question number one to five explain किया था। अब मैं उसके आगे की क्वेश्चंस, वर्ड प्रॉब्लम्स को देखूंगा कि वो किस टाइप के क्वेश्चंस हैं, ठीक है ना। लेकिन क्वेश्चन में इतना आप याद रखिएगा कि जो आपने अपर क्वेश्चन यानी वन टू फाइव आपने स्टडी किया है, जो कॉन्सेप्ट यहाँ पे आपने यूज किया वही वहाँ पे भी करेंगे, फॉर्मूले आपके वही होंगे, ठीक है ना। सिर्फ वहाँ पे आपको वो वर्ड्स प्रॉब्लम में क्वेश्चन पुटअप करेगा। तो चलिए वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स से। क्वेश्चन नंबर सिक्स इस समय आपकी स्क्रीन पर है। The sides of a pentagon, pentagon has five side, okay, are 6 centimeter, 8 centimeter, 5.4 centimeter, 6.6 centimeter and 7 centimeter long. Find its perimeter. देखिए Perimeter यहाँ पे फाइंड करने को कहा, पेंटागॉन है, ठीक है ना। तो मैंने आपको बताया था कि जब कोई ऐसा पॉलीगन, ठीक है ना, जिसमें सभी साइड आपको फाइंड आउट यानी सभी साइड आपको गिवन हो, तो उसका Perimeter निकालने का सबसे अच्छा तरीका है सम ऑफ ऑल साइड, यानी सभी साइड का सम कर लीजिए। तो यहाँ पे भी यही रूल लगेगा, सम ऑफ ऑल साइड, ठीक है ना, Perimeter ऑफ पेंटागन, ठीक है। तो आ, आप सॉल्यूशन अगर देखना चाहते हैं तो आप यहाँ पे सॉल्यूशन भी देख सकते हैं, ये इस समय आपकी स्क्रीन पर है। Question number six, perimeter of pentagon is equal to sum of all sides, देख रहे हैं ना, ठीक है। फिर आप सबको ऐड कर लीजिए, six eight fourteen five nineteen, nineteen में ये point four point six add हो जाएगा तो ट्वेंटी हो गया, six seven thirteen, thirty three centimetre आपका आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए अब हम अगले क्वेश्चन की तरफ आते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। The dimension of a photograph, the dimension of a photograph are twenty five centimetre into twenty two centimetre, यानी लेंथ है और ब्रीथ है, ठीक है। लेंथ और जो ब्रीथ दिया है twenty five centimetre twenty two centimetre, ठीक है। अगर कभी भी इस तरह की क्वेश्चन, जैसे मान लीजिए रूम है, सरफेस रूम का अगर मेजर दे रहा है फोर इंटू फाइव, तो इसका मतलब फोर मीटर लेंथ हो गया, फाइव मीटर आपका ब्रॉड हो गया, फाइव मीटर लेंथ हो गया, फोर मीटर ब्रॉड हो गया, ठीक है ना। इस तरीके आपको दे सकते हैं। तो उसी तरीके यहाँ भी दिया length twenty five, breadth twenty two. What length of wooden frame is needed to frame the photo, तो हमें कितने लेंथ जो है, जो वुडन फ्रेम हम लगाएंगे फोटो के, फोटोग्राफ के चारों तरफ, उसका लेंथ कितना होगा, मीन्स Perimeter, क्योंकि जो Perimeter होता है वही लेंथ होता है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पे निकालेंगे Perimeter ऑफ वुडन फ्रेम। तो अगर आप इसका सॉल्यूशन देखना चाहते हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं, ये आपकी स्क्रीन पर है, ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर सेवन देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन इस समय आपकी स्क्रीन पर। Length of photograph 25 centimetre, breadth of photograph 22 centimetre, Perimeter of photograph two into length plus breadth, क्योंकि ये रेक्टेंगल शेप में है तो twenty five plus twenty two add करेंगे फोर्टी सेवन, इंटू कर देंगे नाइन्टी फोर। तो so that length of wooden frame is ninety four centimetre. Okay, चलिए आपको अगले क्वेश्चन की तरफ लाते हैं और उसे एक्सप्लेन करते हैं, ठीक है ना। Question number eight, a square piece of land has each equals to side equal to hundred metre. कहने का मतलब एक स्क्वायर है जिसका ईच साइड जो है हंड्रेड मीटर है, कंफर्म हो गया। Perimeter निकालने को कहेगा तो फोर इंटू साइड लगाइएगा, ठीक है। If three layer of metal wire have to be use to fence it, what is the length of the wire needed. अब यहाँ पे आपसे ये कहता है कि उस स्क्वायर लैंड के तर, चारों तरफ हमको क्या लगाना है, एक वायर लगाना है, लेकिन वो वायर एक बार नहीं बल्कि तीन लेयर में लगाना है। तो मुझे कितने मीटर जो है वायर यूज करने पड़ेंगे, ठीक है ना, कितने की ज़रूरत होगी। तो ऐसे केस में पहले आप क्या निकालिए, perimeter of square land, four into side, ठीक है, तो फोर इंटू हंड्रेड आपका हो जाएगा फोर हंड्रेड। फिर थ्री लेयर में यूज करना है तो थ्री का इंटू कर दीजिए, तो आप लिखिएगा रिक्वायर्ड या length of the wire needed, okay, तो थ्री इंटू Perimeter यानी थ्री इंटू फोर हंड्रेड। आप इसका सॉल्यूशन देखेंगे तो बिल्कुल क्लियर आपको आ जाएगा, ठीक है ना। काफ़ी सिंपल वे में आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया जा रहा है, तो आप क्वेश्चंस को अच्छे से समझिएगा तो आपको आएगा, ठीक है ना। Side of square land hundred metre, perimeter of square land four into side four hundred, देख रहे हैं, ठीक है ना। The length of wire is needed three into four hundred, आपका आ गया ट्वेल्व हंड्रेड, ठीक है। Is the clear. चलिए अब हम आगे की तरफ आते हैं। Question number nine, Bijendra runs ten times around a square track. देखिए बिजेंद्र जो है टेन टाइम्स राउंड करता है एक स्क्वायर ट्रैक का, एंड कवर फोर किलोमीटर। जब पूरा वो दौड़ लेता है दस बार तो उस पूरा कवर करता है वो फोर किलोमीटर, ठीक है ना, यानी कि पूरा डिस्टेंस उसका फोर किलोमीटर का है। अब आगे find the length of the track, तो आपसे पूछ रहा है कि find the length of the track means perimeter of the track. अब ट्रैक कैसा है, स्क्वायर शेप में, ठीक है। तो अब इसके लिए पहले क्या करिए, फोर किलोमीटर को मीटर बनाइए और टेन टाइम्स उसने राउंड किया तो टेन से डिवाइड कर दीजिए, एक राउंड का आ जाएगा। तो आप इसका सॉल्यूशन यहाँ पे देखिए, ये इस समय आपकी स्क्रीन पर है। Distance covered by Vijendra in each around a square track, ठीक है। तो अब यहाँ पे देखिए आपकी स्क्रीन पर इस समय इसका सॉल्यूशन है, total run upon number of rounds. तो 4 किलोमीटर अपान 10, किलोमीटर को मीटर बनाएंगे, 1000 से आप क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे, सॉरी इंटू करेंगे, तो 4 इंटू थाउजेंड अपान 10, सॉल्व करेंगे 400 मीटर, ठीक है ना। यही आपका फाइनली आंसर हो जाएगा, यही जो है स्क्वायर ट्रैक का ये आंसर हो जाएगा। ओके, अब जो ये आंसर है यही आपका स्क्वायर ट्रैक का पूरा लेंथ हो जाएगा, ठीक है ना। Length of square track is equal to, ये देखिए perimeter of square track is equal to length of square track. अगर आपसे इसमें साइड पूछा होता तो आप Perimeter अपॉन 4 करते तो 100 आता है, लेकिन आपसे सिर्फ लेंथ ऑफ स्क्वायर ट्रैक पूछा तो इसलिए आप इसको नहीं करेंगे, ठीक है। इसमें आपसे साइड नहीं कहा, सिर्फ सिर्फ लेंथ कहा है। ये इसको मैंने यहाँ पे ब्लैक कर दिया है, इसको आपको नहीं करना है, सिर्फ आपको करना क्या है, length of the square track, okay, is equal to 400 metre, जो यहाँ पे लिखा हुआ है, ठीक है। चलिए अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन की तरफ। Question number 10, the length of a rectangular field is twice its breadth. देखिए यहाँ पे आपसे ये कह रहा है कि एक, अ, रेक्टेंगुलर फील्ड है जिसका लेंथ ब्रीथ से ट्वाइस है। अगर ब्रीथ हमने 10 लिया है तो लेंथ हमारा 20 हो जाएगा। तो हम यहाँ लेट करेंगे एक्स, ब्रीथ को लेट करेंगे एक्स, तो लेंथ हो जाएगा two x. A man jogged around it 4 times and covered a distance of सिर्फ 6 किलोमीटर। एक आदमी जो है वो 4 बार राउंड करता है जो पूरा 6 किलोमीटर को कवर कर लेता है। What is the length of the field, तो लेंथ आपको निकालना है फील्ड का, ठीक है ना। तो पहले मैंने भी आपको समझाया कि यहाँ पे आपसे ये कह रहा है कि ब्रीथ का 2 टाइम्स लेंथ है, तो let the breadth of rectangular field is equal to x metre, तो length, so that length of the rectangular field is equal to x metre. आप इसके सॉल्यूशन पे यहाँ पे आप क्लियर कर लेंगे, ये इस समय आपके स्क्रीन पर है। ओके, देखिएगा, let the breadth is equal to x, length is equal to two x, perimeter का formula 2 into length plus breadth, ये आप जानते ही हैं। 2 इंटू लेंथ के प्लेस पे टू एक्स प्लस ब्रीथ के प्लेस पे एक्स, तो 2 में वन, 1 ऐड करेंगे थ्री एक्स हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स एक्स, ठीक है ना। ये आपका जो है सिक्स एक्स Perimeter आ गया। अब हमें निकालना है कि एक Perimeter यानी कि जो उसका एक राउंड में जो डिस्टेंस कवर करेगा वो क्या होगा। तो perimeter of rectangular field is equal to total distance upon number of round, ठीक है ना। तो एक राउंड के लिए देखिए नंबर ऑफ राउंड से डिवाइड करेंगे तो हमें एक सिंगल राउंड का आएगा। तो सिक्स किलोमीटर उसने कवर किया, कितने राउंड में, फोर राउंड में, फोर से डिवाइड करिए। तो अब आप पहले किलोमीटर को मीटर बना लीजिए, six into thousand, previous same previous question, ठीक है ना। तो जब आप सिक्स थाउजेंड अपान फोर आएगा, डिवाइड करेंगे वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। ये इसका सॉल्यूशन आपको पहले भी मैंने एक्सप्लेन किया, यहाँ पर भी आया, यहाँ पे भी एक बार बता दिया गया, ठीक है ना। अब उसके बाद करिएगा according to question. According to question जब आप करेंगे तो दो जगह Perimeter है, एक राउंड वन राउंड में आपका फिफ्टीन हंड्रेड ये भी Perimeter है, और जो आपने लेट करके निकाला है वो भी सेम Perimeter है, ठीक है ना। एक एक्स की वैल्यू में अननोन पर है, एक में जो है गिवन वैल्यू। तो six x is equal to one thousand five hundred, तो डिवाइड करिए सिक्स का तो टू हंड्रेड फिफ्टी, यानी x is equal to two hundred fifty, ठीक है ना। तो so that length of the field, length of the field is equal to two x metre, यानी two into two hundred fifty, solve करेंगे फाइव हंड्रेड मीटर, ठीक है ना। तो यही आपका एग्जैक्ट और फाइनली आंसर हो जाएगा कि लेंथ जो फील्ड का है वो फाइव हंड्रेड मीटर है। ओके, तो डियर स्टूडेंट, इस वीडियो में थर्टीन पॉइंट वन के जो फाइव क्वेश्चन है हमने वर्ड्स प्रॉब्लम के एक्सप्लेन किए वन बाय वन। आप वीडियो को बिल्कुल एंड तक सुनिएगा और सभी क्वेश्चन को अच्छे से सॉल्व करिएगा और कोशिश करिएगा कि वीडियो सुनने के बाद एक एक क्वेश्चन को आप अच्छे से बिना देखे जो है सॉल्व करेंगे, क्योंकि ज-, अगर आप, अ, बिना देखे सॉल्व करते हैं तो उससे आपको कॉन्फिडेंट बढ़ता है कि हाँ मैंने अपने से किया, मेरा ये आंसर बिल्कुल एग्जैक्ट फाइनली मैच किया, ठीक है ना। ओके, तो बाकी क्वेश्चन जो है नेक्स्ट वीडियो में हमने आपको एक्सप्लेन करेंगे। तब तक के लिए इस वीडियो में यहीं तक, ठीक है ना। वीडियो को पूरा देखिए और उसको अच्छे से समझ के सॉल्व करिए। Okay, thank you.